तो नमस्कार दोस्तों स्वागत हमारे नए न्यू ब्लॉग में और हाँ सुबा सुबा जब मेरी नीद फुली तो जब हमने मोभाइल उठाया तो हमने देखा बहुत लोगों वीडियो देखी रील से देखे व्लॉग देखा कि हमारे जो लेटे हुए बड़े हनुमान जी है वो गंगा में अपनाब कर चुके हैं दूब चुके हैं तो आज तक हमने सिर्फ सुना था तो आज हम जा रहे हैं साक्षाक उसे देखने तो इस समय अभी हम खड़े हैं नए फूल पे और साम का वक्त भी है तो चलिए चलने हैं अच्छे समय हम लोग घाट पर पहुँचे कि थोड़े ही देर में मात्र गंगा आरती भी देखने का हम लोग को सवभाग के मिला कि थै mash हम लोग कैस्वाट पर पहुचे चाहते वी देनि मात्र गंगा रहे हैं सार कि भी हाँ ठड़े को सवफ़े हैं cucal-धैनान आरती देखने पर पहहीं तो बोदोफमा थूलाट of चल्रपार पहुचे झाल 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 आरती होने के वाज़ा हम आगे हनुमान मंदिर की तरफ बढ़े तब देखा हम लोगाने चारो तरफ सिर्फ पर सिर्फ पानी पानी था लोगों कोई घुटने तक पानी आ गया था जर्फ बढ़े पानी अच्छे माता स्री बड़े हनुमान जी मंदिर और ये रहा नीचे गंगा का पानी गंगा के पानी के बीच में से हम होते हुए जा रहे हैं स्री बड़े हनुमान जी के दर्शन करने तुमने भक्ती रखी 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 क्या होती है मंदिर पूरी तरह से पानी में डूप गया है हनुमान जी की परतिमा गंगा जल में पूरी तरह से डूबी हुई है पूजन के बाद गर्वक्री भी बंद कर दिया गया है अब बाड का पानी हटने पर ही स्रधालूओं को दर्शन मिल पाएगा और मान्यता ये भी है कि गंगा मैया जिस साल हनुमान जी तक पहुचती है उस साल विस्व कल्यान का या संकेत होता है जाएब बाद गंगा मैया के जाएब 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 की जाएब की जाएब कि अदिए पार पिटारा करे जबाद खडरलिकर पर्शर दवड़ने बहुरू पर्शो पस्जो परते काल पड़ने पहरू परते करें